हेलो दोस्तों, welcome to my channel competition classes में। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए यूपी बीएड वालों के लिए न्यूज़ है कि जो उनको लोगों का एग्ज़ाम था, जो एग्ज़ाम डेट में संशोधन किया गया, जो आपका एग्ज़ाम था वो 18 जुलाई की जगह अब 30 जुलाई को जो है यूपी बीएड का एग्ज़ाम होगा। देखिए एग्ज़ाम डेट 30 जुलाई 2021 को अब आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। चलिए इसके, इसका नोटिस भी आया एग्ज़ाम डेट का, नोटिस देख लेते हैं नोटिस क्या है। थोड़ा समय ले रहा है डाउनलोड होने में। मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, देखिए मैं यहीं से दिखा दे रहा हूँ। देखिए उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा b.ed 2021 परीक्षा की तिथि माननीय उप मुख्यमंत्री जी के निर्देशानुसार 30 जुलाई 2021 दिन शुक्रवार को निर्धारित की गई है। ये परीक्षा पूर्व की भांति दो पालियों में संपन्न होगी। बताते चलें आपकी जो दो पालियाँ होंगी वो कब कब होंगी। पहली जो पाली होगी वो सुबह नौ से बारह बजे तक होगी और दूसरी जो पाली होगी वो दूसरी जो पाली होगी वो दो बजे से पाँच बजे तक संपन्न होगी। और चलिए आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा b.ed 2021 प्रदेश के पचहत्तर जिलों में आयोजित की जाएगी तथा इसके लिए चौदह नोडल केंद्र बनाए गए हैं। मतलब आप प्रदेश में परीक्षार्थियों की संख्या पाँच लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पाँच है। इस बार भी पिछली वर्ष की भांति केवल सरकारी एवं अनुदा अनुदानित संस्थानों को ही परीक्षा केंद्र बनाया गया है। तो दोस्तों आ, आज की इस न्यूज़ में यही था कि आप लोगों की जो b.ed एग्ज़ाम था वो अट्ठारह जुलाई से को क्या है कैंसिल हो गई है। मतलब अट्ठारह जुलाई कैंसिल हो गया। अब ये जुलाई अब ये एग्ज़ाम जो है आपको तीस जुलाई को संपन्न होगा। आपका एग्ज़ाम जो है तीस जुलाई को संपन्न होगा। और ये भी बताते चलें जो रिजल्ट अगर आप लोगों का ये तीस जुलाई को एग्ज़ाम हो गया, आप लोगों को अगर तीस जुलाई को बीएड वाला एग्ज़ाम हो गया, तीस जुलाई को बीएड वाला एग्ज़ाम अगर हो जाता है तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट आपको बीस अगस्त को संभावित रिजल्ट है कि आपको बीस अगस्त को आपका जो है बीएड का रिजल्ट आ जाएगा। संभावित है, ये कंफर्म नहीं है, लेकिन संभावित है कि आपका बीस अगस्त को जो है रिजल्ट आ जाएगा। और ये भी बताते चलें कि जब रिजल्ट आने के बाद आपकी जो काउंसलिंग शुरुआत होगी वो काउंसलिंग जो है आपकी 25 अगस्त से काउंसलिंग काउंसलिंग चालू हो जाएगा। 25 अगस्त से क्या है काउंसलिंग जो है चालू हो जाएगी। 25 अगस्त से काउंसलिंग क्या हो जाएगी, चालू हो जाएगी। और 31 अगस्त से 31 अगस्त अगस्त से जो है आपका सत्र जो है चालू हो जाएगा। काउंसलिंग होने के बाद 31 अगस्त से आपका सत्र जो है चालू चालू हो जाएगा।
तो आज की इस वीडियो में यही था कि आप लोगों की जो b.ed exam date है वो अट्ठारह जुलाई से तीस जुलाई को रखी गई है। मतलब आप लोगों का एग्ज़ाम तीस जुलाई को अब संपन्न होगा। बीएड वालों का एग्ज़ाम तीस जुलाई को संपन्न होगा। दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ का लिंक डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ का लिंक भी आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही अपडेट पाते रहने के लिए मेरे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, जैसे कि बीएड से रिलेटेड आप लोगों को अपडेट जो है तुरंत ही आप लोगों को मिलती रहे। Okay bye, thank you.